हाय गाइस, कैसे आप सभी? तो अच्छा, एक मुझे ना बात बताओ आप सभी कि आपके लिए Yippee maggi पसंद है या मेरी मैगी? जल्दी से कमेंट करके बताओ। वैसे मुझे तो दोनों ही पसंद है, बट कलर वाइज देखा जाए ना तो मुझे Yippee maggi का कलर बहुत अच्छा लगता है। और अभी गाइस ठंड है बहुत ज़्यादा, तो मैगी बनाना तो डिज़र्व करता है क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंड पड़ी तो कुछ गरम गरम खाना मज़ा आ जाता है। और फिर मैंने ना यहाँ एक कढ़ाई ली है, ऑब्वियसली मैगी हम कढ़ाई में ही बनाएंगे, ये एक सिली सा आंसर था बट इग्नोर। और है ना इसमें मैंने तेल डाला है, एक छोटी चम्मच राई, एक छोटी चम्मच जीरा और कुछ ना इसमें वेजिटेबल्स डाल दिए, जो भी आपके फेवरेट वेजीज हो वो सब डाल दो। जैसे मैंने पत्ता गोभी डाल दी है, कैप्सिकम, टमाटर, टमाटर के अंदर का पल्प निकालना है, प्याज और थोड़ा सा लहसुन और मिर्ची। मैगी में लहसुन किसके लिए पसंद है कमेंट करके बताइए, मुझे तो बहुत पसंद है जब वो मुंह में आता है। और सभी के लिए मिक्स किया और फिर इसमें एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाला है, एक छोटी चम्मच नमक ऐड किया है। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ऐड कर सकते हैं, कम ज़्यादा। और फिर ना इसमें हम आधा कप पानी डाल देंगे। तो क्या हुआ था ना, मैंने आधा कप पानी डाला तो वो ज़्यादा हो गया था। आपके लिए ना Yippee maggi में आधा कप से थोड़ा कम पानी डालना है, क्योंकि Yippee maggi बहुत थिन होती है तो उसमें ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है, वो ऐसे उबल जाती है कम पानी में। तो आपके लिए इस बात का ज़रूर ध्यान रखना है। और जो मेरी मैगी होती है ना वो थोड़ी मोटी होती है, इसलिए उसमें थोड़ा पानी ज़्यादा लगता है और उबलने में भी टाइम लगता है। बट Yippee maggi में बिल्कुल उबलने में टाइम नहीं लगता है। तो इसमें ना मैंने पानी ऐड कर दिया है और जो मैगी का टेस्ट मेकर आता है ना वो भी डाल दिया है। तो गाइज़ ये जो Yippee maggi में कलर आता है ना वो मुझे बहुत औसम लगता है। आप सभी बताइए कि आपके लिए ना मैगी में कौन सा कलर बेस्ट लगता है, येलो या रेड। अब हम ना इसमें Yippee maggi डाल देंगे और Yippee maggi के लिए दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। और जब मैगी पक जाएगी ना तो इसकी जो लिड रहती है इसे रिमूव कर देंगे। और इसमें मैं एक छोटी चम्मच मेयो ऐड कर रही हूँ, मतलब एक छोटी चम्मच मेयोनीज़ और एक छोटी चम्मच Shezwaan chutney, क्योंकि masala maggi है तो थोड़ा Shezwaan chutney भी बनती है कि हम masala maggi बना रहे हैं। और गाइज़ अगर आपके लिए मेयो और Shezwaan chutney की recipe चाहिए ना तो मुझे कमेंट कीजिए, क्योंकि ये दोनों ना मैंने घर ही पे बनाए हैं, तो ज़रूर कमेंट कीजिए। अब हम एक बार ना सबके लिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उबाल लेंगे, ये लास्ट बॉयल रहेगा। और फिर हम इसे एक प्लेट में सर्व करेंगे और बस masala maggi बनके तैयार हो जाएगी। तो गाइस कैसी लगी recipe कमेंट करके बताइए और घर में भी ज़रूर ट्राई कीजिए। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और गाइस फुल वॉच कीजिए वीडियो। और चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye guys.